दोस्तों, India versus Bangladesh second ODI में कप्तान Rohit Sharma घायल हो गए हैं। उनके हाथ में चोट लग गई है। आप इन तस्वीरों में देख सकते हैं कि कैसे वो अपने हाथ को पकड़े खड़े हुए हैं। मोहम्मद सिराज की एक गेंद पर जब शॉट लगा और उन्होंने कैच पकड़ने की कोशिश की तो बॉल सीधा उनको हाथ के जाके लगी, जिससे कि वो घायल हो गए हैं और अब वो मैच को छोड़कर अस्पताल पहुंच गए हैं। जी हाँ दोस्तों, बड़ी खबर है इस वक्त की कि कप्तान Rohit Sharma मैच को छोड़कर अस्पताल पहुंच गए हैं अपना टेस्ट कराने के लिए, अपने हाथ की स्कैनिंग कराने के लिए। और अब शायद वो आपको फील्डिंग करते हुए ना नजर आएँ, हो सकता है कि बैटिंग करने आएँ अगर कुछ प्रॉब्लम ज़्यादा ना हो, लेकिन अगर ज़्यादा प्रॉब्लम हुई तो वो बैटिंग करने भी आज नज़र नहीं आएंगे। और बीच मैच में उनको ये चोट लगी है तो वो मैच को छोड़कर अस्पताल में अपनी स्कैनिंग कराने गए हैं हाथ की, जहां चोट लगी हुई है उनके अंगूठे में। और अब वो फील्डिंग करते हुए तो नहीं नज़र आएंगे, लेकिन अगर ज़्यादा मेजर प्रॉब्लम हुई तो आपको वो बैटिंग करते हुए भी आज नज़र नहीं आएंगे। तो टीम इंडिया को आज बिना Rohit Sharma के ही खेलना पड़ेगा। और दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि टीम इंडिया की आज की कप्तानी केएल राहुल कर रहे हैं। तो दोस्तों, टीम इंडिया के लिए एक बुरी खबर है कि कप्तान Rohit Sharma घायल हो गए हैं। उनके हाथ में, उनके अंगूठे में चोट लगी हुई है और कितनी ज़्यादा चोट है ये स्कैनिंग के बाद ही पता चलेगा, डॉक्टर्स ही बताएंगे। हालांकि वो मैच को छोड़कर अस्पताल पहुंच चुके हैं स्कैनिंग कराने के लिए और टेस्ट कराने के लिए। अब डॉक्टर ही बताएंगे कि कितनी ज़्यादा दिक्कत है। अगर थोड़ी बहुत ही परेशानी होती है तो वो वापस मैदान में लौट सकते हैं बैटिंग करने के लिए, लेकिन अगर दोस्तों ज़्यादा प्रॉब्लम होगी तो वो आज बैटिंग भी नहीं कर पाएंगे। हालांकि फील्डिंग तो वो नहीं करेंगे आज, लेकिन बैटिंग भी आज मुझे मुझे लगता है कि नहीं करेंगे, क्योंकि अगर प्रॉब्लम ज़्यादा हुई, डॉक्टर्स उनको मना करेंगे बैटिंग करने के लिए, तो आज दोस्तों बैटिंग भी नहीं करने वाले हैं। तो दोस्तों, कप्तान Rohit Sharma के घायल होने के बाद आज टीम इंडिया की कप्तानी केएल राहुल कर रहे हैं। और अगर अगले मैच में भी Rohit Sharma उपलब्ध नहीं हुए तब भी केएल राहुल ही टीम इंडिया की कप्तानी संभालेंगे। ऐसे में दोस्तों, आपको क्या लगता है कि कप्तान Rohit Sharma की कितनी मेजर प्रॉब्लम है और वो कब तक वापस आएंगे? हमें comment बॉक्स में comment करके ज़रूर लिखें। और वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।